Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. आज वैसे भी आज एग्जाम है आपका, यूपी बोर्ड एग्जाम, ठीक है ना। आज तो 4 अप्रैल है आपका, तो परीक्षा होनी है 2 बजे से। तो उसके पहले आप ये पेपर को पढ़ के जाइएगा। यहाँ पे ये तो कवर करूँगा, इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और जो बचे हैं, जैसे डाउन सिंड्रोम हो गया, जो ऐसा लगेगा कि आपके बोर्ड में आएंगे, उसको भी मैं यहाँ पे डिस्कशन करने वाला हूँ। आप पढ़ के जाइएगा, जितने मैं वीडियो दिया हूँ उन सब वीडियो को रिवीजन करके जाइएगा। अंतिम घंटे हैं, अंतिम शॉट है, एकदम फाइनल शॉट आपको क्लियर करना है। लेकिन हाँ, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और अपने दोस्तों को के साथ ये वीडियो को ज़रूर से ज़रूर और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। क्योंकि अंतिम घंटे हैं और अंतिम घंटे में अंतिम नंबर आपको चाहिए, तो आपको अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर वीडियो को शेयर करें। सबसे पहले हम लोग बहुविकल्पीय प्रश्न कवर करेंगे। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देख के जाइए, रिवीजन करके जाइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके पहले मैंने जो जो वीडियो बनाया है उन सारे वीडियोस को जरूर देखिएगा, नहीं तो आप कहेंगे सर इसको तो देख के गया प्रश्न फंसा ही नहीं पूरा पूरा, एक दो प्रश्न फंसेगा और सारी जो वीडियो है उसको भी देखेंगे, काम हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न है, परख नली शिशु का क्या अभिप्राय है? परख नली शिशु का अभिप्राय है निषेचन तथा विकास दोनों गर्भाशय में, निषेचन और विकसित भ्रूण परख नली में, निषेचन इन विट्रो और गर्भाशय प्रतिरोपण, या फिर परख नली में वर्धित शिशु। तो परख नली शिशु का जो अभिप्राय होता है वह निषेचन इन विट्रो और गर्भाशय में प्रतिरोपण। हमें आप काम करते हैं, डायरेक्ट मैं आंसर बताता हूं ताकि आपको कोई समय भी लॉस ना हो और अच्छे से आपका तैयार हो जाए। तो परख नली शिशु का अभिप्राय क्या होता है? निषेचन इन विट्रो और गर्भाशय में प्रतिरोपण जो होता है परख नली शिशु का अभिप्राय है। अगला है, एड्स रोग का कारक क्या होता है? विषाणु होता है, याद रखना। विषाणु यानी कि बोले तो H I V, H I V होता है जो कि एड्स रोग का कारक माना जाता है। अगला है, जनन क्षमता को सीमित रखने की अस्थायी विधियां कौन सी है? जनन क्षमता को अस्थायी सीमित रखने की स्थायी विधि कौन सी है? कंडोम प्रयोग और रासायनिक औषधियाँ, आत्मसंयम, स्त्री तथा पुरुष बंध्याकरण। तो जनन क्षमता को सीमित रखने की जो स्थायी विधि होती है वो होती है स्त्री तथा पुरुष बंध्याकरण जो होती है, जनन क्षमता को सीमित रखने की स्थायी विधि मानी जाती है। अगला प्रश्न है, डाउन सिंड्रोम या मंगोली जड़ता किसके कारण होती है? तो डाउन सिंड्रोम या मंगोली जड़ता जो होता है वो इक्कीसवीं जोड़ी अलिंगिक सूत्र की एकाधिक सूत्रता के कारण होता है। डाउन सिंड्रोम या मंगोली जड़ता किसके कारण होता है? तो डाउन सिंड्रोम या मंगोली जड़ता जो होता है वो इक्कीसवीं जोड़ी अलिंगी सूत्री की एकाधिक सूत्रता के कारण डाउन सिंड्रोम या मंगोली जड़ता नामक रोग उत्पन्न होता है। क्लियर है? सारे सारे बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप तैयार कर लीजिएगा। चलिए अगला यहाँ पे देख लेते हैं।
हम बहुविकल्प लिए हैं। होलैंड्रिक जीन किस क्रोमोसोम पर होता है? वाई क्रोमोसोम पर। डीएनए के दो खंडों को जोड़ने का काम कर, कौन करता है? लाइगेज करता है। कौन करता है? लाइगेज जो होता है डीएनए खंडों को जोड़ने का काम करता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जनजीवन अधिनियम पारित हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ चौदह में, उन्नीस सौ छिहत्तर में या उन्नीस सौ अठहत्तर में? तो राष्ट्रीय वन जीवन अधिनियम जो पारित हुआ था वह उन्नीस सौ बहत्तर में पारित हुआ था। उन्नीस सौ बहत्तर में क्या पारित हुआ था? राष्ट्रीय वन जीवन अधिनियम को पारित किया गया था। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी क्या है? तो उत्तर प्रदेश का जो राज्य पक्षी है वो सारस है। सारस क्या है? उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है। अगला है, राष्ट्रीय कार्बेट पार्क स्थित है, कहाँ पर है? तो उत्तराखंड में राष्ट्रीय कार्बेट पार्क स्थित है। राष्ट्रीय कार्बेट पार्क कहाँ पर स्थित है? स्थित है उत्तराखंड जो है, यहाँ पर राष्ट्रीय कार्बेट पार्क स्थित है। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को मनाया जाता है। अब आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न डिस्कशन कर लेंगे जो कि आपके आ सकते हैं आज पेपर में। तप्त स्थल से क्या अभिप्राय है या क्या तात्पर्य है? भारत में स्थित दो तप्त स्थलों के नाम लिखिए। तो तप्त स्थल का मतलब ऐसा होता है, अत्यधिक जैव विविधता वाले ऐसे क्षेत्र जो जैव जातियों से अत्यधिक समृद्ध होते हैं और अन्य मानव क्रियाकलापों के प्रति अत्यधिक संवेदनशील घोषित किया गया है, अर्थात ये नियत विपत्ति के अंतर्गत हैं और ये स्थान अधिकतम सुरक्षा के लिए पहचाने जाते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं? हॉट स्पॉट यानी तप्त स्थल कहते हैं। जैसे भारत में पूर्वी हिमालय, वेस्टर्न घाट जो होता है तप्त स्थल के क्या है? उदाहरण है। अगला यहाँ पे लघुत्तरी है, इसमें ढेर सारे हम लघुत्तरी अति लघुत्तरी इस टाइप से पढ़ते हुए चले जाएं, कोई दिक्कत मत लीजिएगा। जैव विविधता की परिभाषा लिखिए, इसके संरक्षण की दो विधियों का उल्लेख कीजिए। तो जैव विविधता क्या होती है? पृथ्वी पर अनेक अनेकानेक जातियों के जंतु एवं पादप मिलते हैं। कई जीव जातियां मानव संरक्षण में फसलों के रूप में या घरेलू पशुओं के रूप में सदियों से उगाई या पाली जा रही हैं। विभिन्न जातियों का पाया जाना जैव विविधता कहलाता है। जीवों में मिलने वाली इस विविधता के कारण ही प्रकृति संतुलन बना रहता है और संपूर्ण पारितंत्र की खाद्य आपूर्ति होती है। जैव पारिस्थितिक विविधता का मूल कारण जीवों में मिलने वाली अनुवांशिकी लक्षण ही होता है। तो जैव विविधता मतलब क्या होता है यार ना, पृथ्वी पर पाए जाने, पृथ्वी पर अनेकानेक जातियों के जंतु एवं पादप मिलते हैं और कई जो आपके जीव जातीय मानव संरक्षण में फ़सलों के रूप में या घरेलू पशुओं के रूप में सदियों से उगाई जा रही हैं। और ये जो विभिन्न जातियों के बीच पाए जाने वाला विविधता होता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? जैव विविधता कहते हैं। जैव विविधता के तीन घटक होते हैं। सबसे पहले अनुवांशिक विविधता, दूसरा होता है जातीय विविधता और तीसरा होता है इको तंत्रीय तंत्रीय विविधता। तो जैव विविधता के कितने घटक हैं? तीन घटक, अनुवांशिक विविधता, जातीय विविधता और इको तंत्रीय विविधता। अगला यहाँ पे प्रश्न है, वर्णांध व्यक्ति को रेलवे ड्राइवर क्यों नहीं बनाया जाता? क्योंकि वर्णांध व्यक्ति लाल हरे रंग में विभेद नहीं कर पाते। डीएनए तथा आरएनए में कौन सी शर्करा होती है? डीएनए में डीऑक्सीराइबो शर्करा तथा आरएनए में राइबोज शर्करा होती है। अगला है, कोडान धारक व प्रतिकोडान धारक अणुओं के नाम दीजिए। तो कोडान धारक अणु एमआरएनए तथा प्रतिकोडान कोडान धारक अणु टीआरएनए होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे, पारजीनी जीवाणु क्या है? किसी एक उदाहरण को बताइए। तो किसी इच्छित लक्षण वाली बाह्य जीव जिनका जीवाणु के जीनोम में प्रविष्ट कराकर नया उत्पाद को बाह्य जीन युक्त जीवाणु यानी पारजीनी जीवाणु कहलाता है। जैसे दो डीएनए ई कोलाई के प्लाज्मिड में समावेशित किए गए तो यह जीवाणु एक पारजीनी जीवाणु बन गया और इंसुलिन श्रृंखला उत्पादित करने लगा। उदाहरण के लिए जैसे ट्रांसजेनिक चूहे, ट्रांसजेनिक भेड़े इत्यादि जो होते हैं पारजीनी जीवाणु हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पे, एचआईवी का पूरा नाम क्या होता है? एचआईवी का पूरा नाम होता है human immuno deficiency virus. HIV क्या नाम है? पूरा नाम है। अगला यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न है। लघुत्तरीय प्रश्न में प्रश्न क्या है? एंटमीबा हिस्टोलिटिका मनुष्य के किस अंग में पाया जाता है? इस परजीवी द्वारा होने वाले रोग का नाम लिखिए। तो उत्तर क्या लिखेंगे? परजीवी अमीबा अर्थात एंटमीबा की प्रायः तीन निम्नलिखित जातियां होती हैं। ठीक है, कौन कौन सी? एंटमीबा हिस्टोलिटिका यानी कि यह मनुष्य की बड़ी आंत के कोलन में पाया जाता है। यह मनुष्य में आमातिसार अथवा अमीबिएसिस रोग उत्पन्न करता है। दूसरा है एंटमीबा जिंजिवैलिस, यह दांतों की जड़ों की मैल, मसूड़ों के ऊतक तथा टॉन्सिल्स आदि में पाया जाता है। इसके रोगजनक होने के विषय में कोई निश्चित मत नहीं है, परंतु ऐसा देखा गया है कि यह पायरिया से पीड़ित मनुष्य के मुख में अत्यधिक रूप से पाया जाता है। तीसरा है आपका एंट अमीबा कोलाई, इसके ट्रोफोजाइट्स मनुष्य की कोलान में पाए जाते हैं। यह हानिकारक नहीं है तथा सहभेदिता प्रदर्शित करता है। अगला प्रश्न है, प्लेसेंटा पर टिप्पणी कीजिए या फिर प्लेसेंटा पर टिप्पणी लिखिए। तो प्रोटोथियरिन प्रोटोथिय।
स्तनधारी अंडप्रजक जंतु होते हैं, अतः इनकी भ्रूणी झिल्लियां इनके सरीसृप पूर्वज के समान होती हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? प्लेसेंटा कहते हैं। अगला प्रश्न है, लीडिंग कोशिकाओं द्वारा संश्लेषित व स्रावित वृषण हार्मोन्स के नाम लिखिए। तो लीडिंग कोशिकाएं ब्यूटिनाइजिंग हार्मोन के नियंत्रण में टेस्टोस्टेरोन एवं एंड्रोजन्स हार्मोन का स्रावण करती हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न क्या है? उस प्रक्रिया का नाम लिखिए जिसमें काफी पुटक फटकर द्वितीयक अंडक को अंडाशय में मोचित करता है, तो नाम है उसका है अंडोत्सर्ग है। क्या है? अंडोत्सर्ग है। अगला प्रश्न है, मानव में इक्कीसवें क्रोमोसोम की त्रिसूत्रता कारण कौन सा विकार उत्पन्न होता है? तो डाउन सिंड्रोम होता है। इसको तो लिख ही सकते हैं, कई बार मैंने यहाँ पे मेंशन किया है डाउन सिंड्रोम के बारे में। क्या लिखेंगे? इक्कीसवें क्रोमोसोम की त्रिसूत्रता कारण डाउन सिंड्रोम नामक रोग उत्पन्न होता है। डाउन सिंड्रोम बात समझिएगा, अगर अतिलघुत्तरी में आ जाए तो लिख दीजिएगा। डाउन सिंड्रोम के कारण व्यक्ति का जो चेहरा होता है बड़ा हो जाता है और उसके जो आ, जो मत्थे होते हैं, जो ढोड़ी होती है दब जाती है, ठीक है ना, कुछ इस प्रकार सा सर चपटा हो जाता है। इस प्रकार से इसके उत्तर को लिखेंगे। चलिए तो देख लेते हैं डाउन सिंड्रोम के बारे में विस्तार से। इक्कीसवें ऑटोसोमल गुणसूत्र की ट्राइसोमी के कारण डाउन सिंड्रोम विकसित होता है। इसमें गुणसूत्रों की कुल संख्या सैंतालीस हो जाती है। अठारहवें ऑटोसोमल गुणसूत्र की ट्राइसोमी के कारण एडवर्ड सिंड्रोम विकसित होता है और इसमें गुणसूत्रों की कुल संख्या कितनी होती है? इसमें भी सैंतालीस होती है। अगला है पारिक्रमण क्या है? पारिक्रमण क्या है? पारिक्रमण वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत वायरस यानी विषाणु के द्वारा डीएनए का स्थानांतरण एक जीवाणु से दूसरे जीवाणु में किया जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? पारक्र पराक्रमण कहते हैं। अगला प्रश्न है, प्रतिजैविक से आप क्या समझते हैं? दो प्रतिजैविकों के नाम लिखिए। तो हमारे शरीर में प्रवेश करने वाले हानिकारक सूक्ष्म जीवों, विशेषकर जीवाणुओं को मारने वाले रसायन प्रतिजैविक कहलाते हैं। इनका उत्पादन सूक्ष्म जीवों द्वारा ही किया जाता है। दो प्रमुख प्रतिजैविक के नाम पेनिसिलिन और स्ट्रेप्टोमाइसिन है। अगला प्रश्न है, उत्पादक तथा अपघटक में अंतर कीजिए। तो उत्पादक हरे पौधे होते हैं जो प्रा जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन निर्माण करते हैं और अपघटक के अंतर्गत सूक्ष्म जीव जैसे जीवाणु एवं कवक आते हैं जो मृत पौधों एवं जंतुओं का अपघटन करते हैं। अगला प्रश्न है, रात्रि के समय नागफनी के पौधे में कौन सा अम्ल बनता है? मौलिक अम्ल बनता है। समष्टि और समुदाय की परिभाषा दीजिए। समष्टि यानी कि पॉपुलेशन का मतलब होता है किसी खास समय और क्षेत्र में एक ही प्रकार की स्पीसीज के व्यष्टियों या जीवों की कुल संख्या को समष्टि कहते हैं। समुदाय यानी कि कम्युनिटी किसे कहते हैं? किसी विशिष्ट आवास स्थान की जीव समष्टियों का स्थानीय संघ समुदाय कहलाता है। अगला प्रश्न है, यहाँ पे प्रश्न क्या है? जैव विविधता की परिभाषा लिखिए और इसके संरक्षण की दो विधियों का उल्लेख कीजिए। तो वन्य जीवन में वे सभी प्राणी तथा पादप आते हैं जो मनुष्य के नियंत्रण और प्रभुत्व से दूर अपने प्राकृतिक वास स्थानों में रहते हैं, जबकि जैव विविधता में सभी जीव जातियां, समष्टियां, उनके बीच अनुवांशिक विभिन्नताएं तथा सभी समुदायों के एकत्रित सम्मिश्र व पारिस्थितिक तंत्र में आते हैं। क्या आते हैं? पारिस्थितिक तंत्र में आते हैं। अगला प्रश्न है, घाना राष्ट्रीय उद्यान किस क्षेत्र में स्थित है? तो घाना राष्ट्रीय उद्यान आपका राजस्थान में स्थित है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, प्रश्न क्या है? प्रजनन की पॉलमेला स्टेज किस पादप में पाई जाती है? तो प्रजनन की पॉलमेला स्टेज क्लेमाइडोमोनास में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, भ्रूणपोष का विकास आवृत बीजी पौधों में किस प्रक्रिया के फलस्वरूप होता है? द्विनिषेचन के पश्चात होगा। अगला प्रश्न है, पॉलीगोनम प्रकार के भ्रूणकोष उस कोष में कितने केंद्र उपस्थित होते हैं? तो परिपक्व भ्रूण कोष में आठ केंद्र की एवं सात कोष की होता है। मैंने इसके भी पहले ढेर सारे ऐसे ऐसे प्रश्नों को बताया जो कि आपके बोर्ड में आएंगे ही आएंगे। चलिए अगला प्रश्न है, अपूर्ण प्रभाविता तथा सहप्रभाविता में जिन रूपों में एवं दृश्य रूपों का अनुपात बताइए। तो अपूर्ण प्रभाविता तथा सहप्रभाविता दोनों में ही जिन रूपों में एवं दृश्य रूपों में एक अनुपात दो अनुपात एक का अनुपात होता है, एक अनुपात दो अनुपात एक का अनुपात होता है। अगला लघु उत्तरीय प्रश्न है, प्रश्न क्या काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा क्या है? इस शर्करा की अणुसंरचना बताइए। तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा क्या होती है और शर्करा का अणुसंरचना बताना है, तो उत्तर में क्या लिखेंगे? डीऑक्सीराइबोज शर्करा डीएनए में पाई जाती है। यह पांच कार्बन युक्त यानी फाइव सी होती है। इसका पांचवा कार्बन परमाणु वलय से बाहर होता है। शर्करा का पहला कार्बन परमाणु हमेशा नाइट्रोजन क्षारक के साथ ग्लाइकोसिडिक बंध द्वारा जुड़ा रहता है, जबकि तीसरा तथा पांचवा कार्बन परमाणु हमेशा फास्फेट अणु के साथ जुड़ा रहता है और दो शर्करा अणु एक दूसरे के साथ तीस, तीसरे कार्बन यानी थ्री सी तथा पांचवें कार्बन फाइव सी के साथ एक फास्फेट अणु यानी कि फास्फोडाइएस्टर बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। अगला यहाँ पे दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, प्रश्न क्या है? डीएनए अणु की संरचना में चारगाफ चारगैफ के नियम का महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो डीएनए अणु संरचना में चारगाफ के नियमों की महत्ता क्या थी? तो इन्होंने विभिन्न जीवों के डीएनए को लेकर, कौन? चारगाफ ने विभिन्न जीवों के डीएनए का इन्होंने अध्ययन लिया और बताया कि क्या बताया। सबसे पहला इन्होंने पॉइंट रखा, सभी डीएनए अणु में प्यूरिन क्षारक की मात्रा पिरिडीन क्षारक के बराबर होती है, अतः एडेनिन धन ग्वानिन अपान प्यूरिन बराबर थायमिन साइटोसिन अपान पिरिमिडीन। दूसरा, भिन्न भिन्न जातियों के जीवों में डीएनए में एडेनिन धन थायमिन तथा ग्वानिन धन साइटोसिन का अनुपात यानी कि ए प्लस टी यानी कि थायमिन और ग्वानिन और साइटोसिन, सॉरी एडेनिन और थायमिन, ग्वानिन और साइटोसिन ऐसे रहेगा, भिन्न भिन्न होता है, परंतु एक ही जातियों के जीवों में क्या होता है, समान होता है। तीसरा पॉइंट क्या बताया इन्होंने, एक ही जीव जाति के सदस्यों में पाए जाने वाले डीएनए के कुल अणुओं में क्षारकों की संख्या समान होती है। उपयुक्त विचारों को चारगैफ का नियम के रूप में जाना जाता है। वाटसन एवं क्रिक ने डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए चारगैफ के नियम का सहायता लिया था। तो ये काफी आईएमपी वाले प्रश्न जो कि आज आ सकते पेपर में। तो पेपर से पहले इस वीडियो को देख के जाए, जो पुराने वीडियो थे अगर आपने सारे सारे वीडियो पढ़े होंगे तो जाहिर सी बात है आप अच्छा नंबर जरूर स्कोर करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आप नर जनन तंत्र को पढ़ लीजिएगा, मादा जनन तंत्र को पढ़ लीजिएगा, क्लियर है। और मानव जीनोम परियोजना, मानव जीनोम परियोजना को आप लोग पढ़ लीजिएगा। लास्ट पॉइंट में बता बता दे रहा हूं, क्योंकि आप ये ना कहें कि सर हमारे ये पेपर में प्रश्न फंसा ही नहीं था। मैं आपसे ऐसा कोई भी वो नहीं करूंगा जो कि आए ना, ठीक है ना। उसके बाद आपका जो सेकंड सेकंड जो चैप्टर है यानी पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन, उसमें आपके गुरु बीजाणु जनन, लघु बीजाणु जनन वाला आपको गुरु बीजाणु जाणु वाला पढ़ लेना है, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ये भी आपको पढ़ लेना है, ठीक है ना। और फिर आरएनए और डीएनए में अंतर मैंने पढ़ा ही दिया है, आप सर्च करके देखेंगे तो मिल जाएगा आरएनए और डीएनए में अंतर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जैव विविधता वाला मैंने पढ़ा दिया, तो ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट, आप पढ़ लीजिएगा पेपर से पहले, कोई दिक्कत नहीं होगी। बेस्ट ऑफ लक, आपका पेपर अच्छे से होगा, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लीजिएगा। बस आप लोग अपने ऊपर विश्वास करके पेपर दीजिएगा, एक भी प्रश्न आप छोड़िएगा मत, और पूरा पूरा पेपर करना है, क्लियर है, और बेस्ट जाएगा आपका पेपर, टेंशन मत लीजिएगा। हाँ, सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिए, क्योंकि अभी आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री बाकी है, पूरी हम तैयारी करवा देंगे। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर।